हेलो दोस्तों, welcome back to another new fresh video. दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को Rapido Rate Card के बारे में पूरा डिटेल्स में इंफॉर्मेशन दूंगा कि Rapido में मिनिमम एक ऑर्डर का कितना मिलता है, पर किलोमीटर Rapido में कितना डिस्टेंस पे मिलता है, टारगेट इंसेंटिव क्या है, टाइमिंग क्या है, कितना बोनस मिलता है और साथ ही साथ Rapido फूड में क्या रेट कार्ड है, क्या पर ऑर्डर मिलता है, उसमें क्या डिस्टेंस पे है, टारगेट इंसेंटिव क्या है, तो वो सारे इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना दोस्तों, वीडियो बहुत ही ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
अब मैं आप लोगों को Rapido bike taxi and Rapido food का रेट कार्ड दिखा देता हूँ। दोस्तों ये है आपका Rapido bike taxi का रेट कार्ड, आप लोग देख पा रहे होंगे। यहाँ पे लिखा है मिनिमम फेयर उन्नीस रुपया, मतलब आपका मिनिमम एक राइड का उन्नीस रुपया मिलेगा, इससे कम नहीं मिलेगा, चाहे जितना भी किलोमीटर, सपोज एक किलोमीटर का भी राइड मिलेगा तो मिनिमम उन्नीस रुपया आपको मिल जाएगा यहाँ पे। उसके नीचे अर्निंग पर किलोमीटर लिखा हुआ आप लोग देख पा रहे होंगे, एवरी किलोमीटर टिल फाइव किलोमीटर तक, यानी कि पहले पाँच किलोमीटर तक आपको छः रुपया तीस पैसा करके पर किलोमीटर के हिसाब से आपको मिलेगा। उसके बाद every kilometre from five to ten kilometre तक, फाइव किलोमीटर के अबव जाके अगर कोई आपको राइड मिलता है, सपोज आपने उस कोई ऑर्डर को एक्सेप्ट किया और वो दस किलोमीटर का राइड हुआ, तो पहले पाँच किलोमीटर तक आपको छः रुपया तीस पैसा करके मिलेगा पर किलोमीटर। पाँच किलोमीटर के बाद से अगले पाँच किलोमीटर तक का यानी दस किलोमीटर तक का आपको सात रुपया पर किलोमीटर के हिसाब से मिलेगा। उसी तरह दस से पंद्रह किलोमीटर तक का जो डिस्टेंस होगा उसके लिए आपको आठ रुपया पर किलोमीटर मिलेगा। और यदि पंद्रह किलोमीटर के लॉन्ग डिस्टेंस का ऑर्डर होगा, पंद्रह किलोमीटर से भी ज़्यादा का अगर कोई राइड मिला आपको, तो उस टाइम आपको पंद्रह किलोमीटर के बाद से आपको नौ रुपया पर किलोमीटर के हिसाब से मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख पा, पा रहे होंगे प्राइस पर मिनट, यहाँ पे पर मिनट का भी आपको एक्स्ट्रा बोनस के हिसाब से पैसा मिलता है। सपोज एक राइड आपको मिला, उसको कंप्लीट करने में आपको बीस मिनट का समय लगता है, तो यहाँ पे दिया हुआ रुपीस जीरो पॉइंट फाइव पैसा यानी पचास पैसा पर मिनट के हिसाब से मिलता है। तो वहाँ पे बीस मिनट का सपोज अगर कोई राइड हुआ तो आपको वहाँ पे दस रुपया एज अ बोनस के हिसाब से मिलेगा। और नीचे यहाँ पे प्लेटफॉर्म चार्जेस दिया, जो कि मुझे लगता है बहुत ही ज़्यादा, बहुत ज़्यादा बीस परसेंट प्लेटफॉर्म चार्ज, मतलब जितना आप अर्निंग करेंगे पर ऑर्डर का उसमें से बीस परसेंट कंपनी काट के आपको पैसा देती है। तो ये मुझे थोड़ा सा ख़राब लगा, काफ़ी हाई चार्ज है इसमें, पता नहीं आप लोगों का सिटी में क्या है, कोलकाता में फिलहाल तो ये है। नीचे दिया हुआ है pickup extra kilometre fare post two kilometre maximum twelve rupees, यानी कि दोस्तों आपको आपके पास यदि कोई ऑर्डर आता है तो उसके बाद अगर कस्टमर का लोकेशन सपोज आपका फोर किलोमीटर है, आपके लोकेशन से कस्टमर जहाँ पे खड़ा है वहाँ से चार किलोमीटर का डिस्टेंस है, तो स्टार्टिंग के दो किलोमीटर आपको छः रुपया पर किलोमीटर के हिसाब से मिलेगा, मैक्सिमम बारह रुपया तक का। सपोज कस्टमर चार किलोमीटर दूर है तो उसके बाद का जो चार किलोमीटर है तो उसके लिए आपको कंपनी पैसा नहीं देती है। इसके बाद दोस्तों फूड का मैं दिखा देता हूँ। यदि आप फूड डिलीवरी करेंगे इसमें सिर्फ, तो इसमें आपको मिनिमम एक ऑर्डर का चालीस रुपया के मिलता है अगले नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे ऑर्डर तक। मतलब जैसे आपका दस दस हज़ार नंबर ऑर्डर आएगा आपका फूड का, तो उसमें उस टाइम आपको पैंतीस रुपया के एक ऑर्डर का मिलने लगेगा। ओके, उसके बाद दोस्तों इसमें drop extra kilometre post five kilometre, मतलब चार किलोमीटर पाँच किलोमीटर तक का आपको चार रुपया पर किलोमीटर के हिसाब से मिलता है। ओके, मतलब एक किलोमीटर का चार रुपया के मिलता है पाँच किलोमीटर तक का। उसके बाद जितना जाएंगे तो उस हिसाब से फिर चार रुपया ही पर किलोमीटर के हिसाब से यहाँ पे कंपनी देती है, जो कि काफ़ी मुझे थोड़ा सा कम लगा। लेकिन वहीं पे सपोज अगर कोई ऑर्डर आपके एक दो किलोमीटर डिस्टेंस का होगा वो, तो उस, उस टाइम भी आपको चालीस रुपये मिनिमम एक ऑर्डर का मिलेगा। ओके, यहाँ पे दोस्तों नीचे लिखा हुआ pickup extra kilometre fare post five kilometre maximum twenty rupees. यानी सपोज आपके पास एक ऑर्डर आया, आपके और रेस्टोरेंट के बीच का डिस्टेंस सपोज मान लीजिए कि फाइव किलोमीटर है, आपको फाइव किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल करके रेस्टोरेंट में जाना, वहां से फिर खाना पिकअप करना है, तो उसके लिए कंपनी आपको चार रुपया पर किलोमीटर के हिसाब से देती है, मैक्सिमम बीस रुपया। यदि मान लीजिए कि कस्टमर सॉरी रेस्टोरेंट का लोकेशन आपके लोकेशन से करीब छः या सात किलोमीटर तक है, तो कंपनी सिर्फ आपको स्टार्टिंग के पाँच किलोमीटर जाने का ही पैसा देगा। उसके बाद यदि दो तीन किलोमीटर और आप यदि आप बाइक चला के रेस्टोरेंट तक जाते हैं तो उसके लिए आपको पैसा नहीं दे देगी। ठीक है, तो कोशिश करना रेस्टोरेंट का अगर ऑर्डर मिलता है कोई तो एक या दो किलोमीटर के आसपास ही रहना, और बाइक का भी अगर ऑर्डर मिलता है तो मैक्सिमम दो किलोमीटर तक का देखना है कि आपके और कस्टमर या फिर रेस्टोरेंट के बीच में दो किलोमीटर से ज़्यादा गैप ना हो, नहीं तो फिर आप ही का फिर लॉस हो जाएगा, एक्स्ट्रा बाइक चलाना पड़ेगा तो एक्स्ट्रा पेट्रोल भी जाएगा आपका। ओके, तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना। अब मैं आप लोगों को इसमें जो टारगेट इंसेंटिव वो दिखा देता हूँ। तो बेसिकली दोस्तों Rapido में टारगेट इंसेंटिव आपका चौबीसों घंटे, आप चाहे तो रात के बारह बजे से लेके दूसरे दिन बारह रात के बारह बजे तक काम कर सकते हो, मतलब ऑल टाइम इसमें आपको राइड मिलेगा और इंसेंटिव मिलता रहेगा। तो देख दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि रात के बारह ए एम से लेके सुबह के छः बजे तक का, मतलब छः बजे से छः घंटे का शिफ्टिंग है। उसमें लिए उसमें इसके लिए कंपनी बोल रही है कि पाँच ये राइड अगर कंप्लीट करते हैं और मिनिमम बीस किलोमीटर भी अगर आप बाइक चलाते हैं तो उसके लिए कंपनी आपको सौ रुपया इंसेंटिव देती है। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे कि एक राइड का एक राइड कंप्लीट करने पे और मिनिमम चार किलोमीटर बाइक चलाने पे कंपनी आपको बीस रुपये इंसेंटिव देगी। फिर दूसरा राइड अगर आप कंप्लीट करते हो मिनिमम आठ किलोमीटर अगर बाइक चलाते तो बीस रुपये और इंसेंटिव देगा। उसी तरह तीसरा राइड पे बीस रुपये और इंसेंटिव, फिर पांच नंबर राइड पे बीस रुपये और इंसेंटिव, फिर तो इस तरह से आप लोग ऐड करेंगे तो आपको सौ रुपया बन जाता है। ओके, अब दोस्तों यहाँ पे सुबह छह बजे से लेके दोपहर बारह बजे के बीच में भी एक टाइमिंग स्लॉट है। इस बीच में भी अगर आप सेवन ऑर्डर एक्सेप्ट करते हैं और मिनिमम 28 किलोमीटर अगर बाइक चलाते हैं तो कंपनी आपको यहाँ पे एक सौ पचास रुपया इंसेंटिव देती है अलग से। ओके, यहाँ पे दोस्तों देखिए स्टार्टिंग के तीन राइड अगर आप कंप्लीट करते हो और मिनिमम 12 किलोमीटर भी अगर आप बाइक चलाते हैं तो कंपनी यहाँ पे आपको पचास रुपये एक्स्ट्रा इंसेंटिव देती है। फिर पांच नंबर राइड जैसे आपका कंप्लीट होता है और मिनिमम अगर 20 किलोमीटर भी आप बाइक चला लेते हैं तो कंपनी यहाँ पे पैंतालीस रुपये एक्स्ट्रा अलग से फिर इंसेंटिव देगा। और फिर सात नंबर राइड जैसे आपका कंप्लीट होगा और मिनिमम यदि आप 28 किलोमीटर बाइक चला लेते हैं तो कंपनी फिर आपको पचपन रुपया अलग से इंसेंटिव देगा। आप इन तीनों को जोड़ेंगे तो एक सौ पचास रुपया टोटल आपका इंसेंटिव हो जाएगा सात राइड कंप्लीट करने पे। ओके, अब दोस्तों दोपहर बारह से लेकर रात के बारह बजे के बीच में एक स्लॉट है। इस बीच में आप चाहे तो किसी भी टाइम लॉगिन कर सकते हैं, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है। जैसे कि जोमेटो, स्विगी या फिर अदर्स डिलीवरी कंपनीज में क्या होता है कि आपको उस टाइम के बीच में ही लॉगिन करना होगा और मिनिमम इतना लॉगिन our देना पड़ेगा। बट Rapido में ऐसा कुछ नहीं है, आप जिस भी टाइम चाहे उस टाइम आप लॉगिन कर सकते हैं और जिस टाइम आपको मन करे कि हाँ मेरा टारगेट कंप्लीट होगा और मैं काम नहीं करना चाहता हूँ, आप सिंपली ऑफलाइन करके आप घर जा सकते हैं। ऐसा कोई पाबंदी नहीं है, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। ओके, तो यहाँ पर आप लोग देख, देख पा रहे हैं ये स्लॉट है आपके दोपहर बारह से लेकर रात के बारह बजे तक का। तो इसमें कंपनी आपको तीन सौ नब्बे रुपये इंसेंटिव देती है, लेकिन उसके लिए आपको अट्ठारह राइड कंप्लीट करना होगा और मिनिमम आपको बहत्तर किलोमीटर बाइक चलाना होगा। और दोस्तों देखिए यहाँ पे स्टार्टिंग के यदि पांच राइड आप कंप्लीट करते हैं और मिनिमम बीस किलोमीटर बाइक चलाते हैं तो कंपनी यहाँ पे आपको सत्तर रुपया देती है। उसी तरह आठ राइड कंप्लीट करेंगे, जैसे आपका आठ नंबर राइड कंप्लीट होगा और बत्तीस किलोमीटर अगर बाइक चलाते हैं फिर पचास रुपये इंसेंटिव मिलता है। उसी तरह ग्यारह नंबर पे ग्यारह नंबर राइड करने पे साठ रुपये इंसेंटिव, फिर उसी तरह अठारह राइड जैसे आप कंप्लीट करेंगे और मिनिमम बहत्तर किलोमीटर आप अगर बाइक चला लेते हैं तो फिर बारह से लेकर रात के बारह बजे के बीच में तो कंपनी आपको वहाँ पे टोटल तीन सौ नब्बे रुपये इंसेंटिव देती है अलग से।
तो ये था Rapido का rate card, Rapido bike taxi and Rapido food, दोनों का ही रेट कार्ड था। I hope मैं अच्छी तरह आप लोगों को समझा पाया हूँ हर एक चीज को। अगर आपको समझ में आया, इंटरेस्टिंग लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज यार दोस्तों लाइक कर देना। आपके एक लाइक से मुझे काफी मोटिवेट मिलती है नेक्स्ट वीडियो बनाने में। और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो जब भी मैं Rapido का वीडियो अपलोड करूँ तो उस वीडियो में मैं बताऊंगा, यदि आप Rapido में ऑर्डर एक्सेप्ट करते हो और उसको फिर बाद में कैंसिल कर देते हैं तो फिर कंपनी आपको पेनल्टी लगती है। लेकिन अगर आप अगर सही तरीके से उसको अगर कैंसिल करते हैं तो फिर आपको ऊपर कोई पेनल्टी नहीं लगेगा। तो वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो उसके लिए अभी क्या करना होगा, आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर देना होगा, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता है। तो मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट और फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।